अस्सलाम वालेकुम आदाब, आप देख रहे हैं State Observer, मैं हूं आशिया खान। जिस तरह से जम्मू कश्मीर की बात करें, डेली वेजर्स 25-30 सालों से एक लंबा संघर्ष कर रहे हैं। आए दिन वो अपनी मांगों को मनवाने के लिए कभी प्रोटेस्ट करते ग्रीन बेल्ट पार्क में देखे जाते हैं, कभी वो बीजेपी हेडक्वार्टर्स का घेराव करते हैं, फिर भी उनकी मांगों को नहीं माना जाता है। तो अभी उनको आश्वासन दिया गया है कि उनकी मांगों को जल्द पूरा किया जाएगा। आज हमारे साथ एक ऐसे ही डेली वेजर्स मौजूद हैं। हम आपको बता दें, इस वक्त हम मानसर में हैं, तो हमारे साथ जी जो शख्स मौजूद है वो भी डेली वेजर है। 31 सालों से वो भी लंबा संघर्ष कर रहे हैं। आज हम उनके जीवन के बारे में जानेंगे कि उनको किस तरह से कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, आखिर उनको 31 साल हो गए डेली वेजर्स के तौर पे। तो सबसे पहले तो हम उनसे बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं किस तरह से वो संघर्ष किया है उन्होंने 31 इयर्स। सर, क्या नाम है आपका?
हमारा नाम गरराम। सर, मैं नीली का रहने वाला हूँ, ब्लॉक हेडक्वार्टर मानसर। इधर मैं काम करता हूँ कि 24 साल में इधर हुए, तो पहले हम पंचायत में रहते थे, तो हमने उन्नीस सौ सतासी में काम लगे थे, तो आज तक हम लारे में ही रहे कि आज भी परमानेंट हो रहे हैं, कल भी हो रहे हैं। अभी देखते देखते हमारी इकतीस साल सर्विस हो गई, तो आज तक हमें कुछ अपना खर्चा चलाना बहुत मुश्किल है। तो हमारे दो लड़की हैं और एक लड़का, तो हमारा खर्चा चलाना बहुत, इस सताहठ साढ़े सताहठ सौ रुपया हमें मिलती है, तो कभी दो तीन महीने हो जाते हैं, कभी तीन चार महीने भी हो जाते हैं, तो चलो सताहठ सौ हमें मिल रहा है। तो आज तक हमें अठारह सौ रुपया पर लगे थे, तो आज तक हमें साढ़े सात सौ रुपया हमें मिल रहा है। तो आज तक तो हम कुछ परमानेंट नहीं हो सकते, हमारा गुजारा करना बहुत मुश्किल है।
मैं ये बच्चे स्कूल जाते हैं?
अभी बच्चे एक जाती है बच्ची है और दो दो की शादी करवा दी है। बहुत इतनी मुश्किल से हमें कि सताहठ सौ में हम क्या कर सकते हैं। तो आज तक हमें कुछ भी नहीं, हमें देख रहे हैं कि आज तक भी परमानेंट हो रहे हैं, गवर्नमेंट कुछ कर रही है, हमारे डेली वेज की कोई सुनवाई आज तक नहीं सुनी। तो हम
जो बच्ची जाती है वो कौन से स्कूल में जाती है, गवर्नमेंट या प्राइवेट?
हाई सेकेंडरी स्कूल थ्याल। तो गवर्नमेंट ही, तो दसवीं क्लास पढ़ रही है अभी।
गवर्नमेंट स्कूल में जाती ठीक है, चलिए आपकी मान लेते हैं आपकी लड़की ने दसवीं पास कर ली, अब वो कोई
नहीं, दसवीं आज ही रीडिंग पे पढ़ रही है।
हाँ अभी कर रही है, अगर वो दसवीं पास कर लेती है, वो कुछ ऐसे कोर्स की इच्छा करती है कि उसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है, तो फिर क्या करेंगे?
जी। हम अपना रोटी का खर्चा चलाना भी बहुत मुश्किल है, तो हम कैसे कर सकते हैं? हम उसका फीस भी नहीं कर सकते हैं। आज तो जितनी फीस है तो पाँच छः हज़ार रुपया जहाँ तीन तीन चार हज़ार रुपया फीस होती है, तो हम कहाँ करेंगे वो? हम इधर खर्चा जो हमें पच्चीस किलोमीटर आते हैं हम तो इधर हमें रोज़ साठ रुपये हमारा किराया लगता है। तो हम इधर ही हम काम कर रहे हैं। अब कोई इधर पंचायत में लगा दें तो हमें थोड़ा सा बचाव हो जाए तो हमें हमारा खर्चा चलाना बहुत कठिन है।
आपके साथ कितने मेंबर हैं अभी इस जगह?
अभी दो लड़की हैं, एक लड़का है। आज ये लड़के की बहू है तो हम इधर पांच हैं।
अच्छा, मतलब एक लड़के की शादी कर दी है, लड़की भी की भी कर दी है, एक लड़की पढ़ रही है अभी स्कूल।
लड़की की शादी लड़की पढ़ी, स्कूल पढ़ रही है। जी।
चलिए, जिस तरह से आपकी हमने बात सुनी उस तरह से और भी डेली वेजर्स हैं जो सफ़र कर रहे हैं बहुत सारे।
जी। हमारे जो इधर के मजालता ब्लाक के पांच डेली वेजर हैं, दो की वो डेथ हुई है, वो साथ थे, तो हमें पांच हैं अभी मौजूदा है। तो एक खून ब्लाक में काम कर रहा है, तो आज चार इधर ही हैं।
चलिए, इकतीस साल बहुत ज़्यादा होते हैं एक डिपार्टमेंट में देना, फिर भी डिपार्टमेंट ने डेली वेजर्स के तौर पे सात सौ के साथ घर का खर्चा तो बड़ी मुश्किल से होता है। फिर भी हम चाहेंगे आप जो देखने वाले व्यूअर्स हैं, जो गौर एडमिनिस्ट्रेशन है, उससे क्या मांग करते हैं?
हम के जो हमें परमानेंट किया जाए तो हमारा भी कुछ लॉस हो जाए कि अभी ये तो दस साल है बकाया है, तो आज तक हमें जो परमानेंट नहीं हुआ है तो आज परमानेंट कर दें तो हमारी मांगे जो सफल हो जाए।
अच्छा, अभी आपके दस साल बकाए हैं, इसी उम्मीद पे हैं कि कभी ना कभी तो परमानेंट होंगे।
जी। मेरे तो रखी है तो गवर्नमेंट लारे दे रही है, आज भी सुन रहे हैं, कल भी सुन रहे हैं, को हमारी कुछ मांग पूरी नहीं हो रही है।
एक सवाल, जब 370 और 35 से तोड़ी गई थी तब कैसी उम्मीद थी कि कुछ बनेगा?
पहले सोचा था कि अभी हो रहा है, आज ही एक हफ्ता देते थे, एक महीना का भी हमें टाइम देते थे, एक महीने से हम कर देंगे, तो एक महीने से भी होते होते अभी कितने साल हो गए, हमें सात आठ साल हमें ये लारे टाइम गुजार रहे हैं अभी कि हमें सतारह सौ अठारह अठारह हज़ार भी अभी हो रहा है, तो हमें दो तीन मेरी वो आया था, वो मैसेज भी आया था, वो हमारे अठारह हज़ार भी हो गई। हमने आज तक तो कुछ मिला नहीं है। हमें यही है कि हमें सतारह सौ ही साढ़े सात सौ रुपये हमें मिला है।
जिस तरह से आपने बताया घर का खर्चा बड़ी मुश्किल से चलता है, जो घर में बीवी और बच्चे हैं उनको भी पता है कि आप डेली वेजर्स हैं, जब आप उनसे बातचीत करते हैं तब उनसे किस तरह से बातचीत होती है?
हमें उनका खर्चा चलाना बहुत मुश्किल है। अभी लड़की की वो जो स्कूल में जाती है, जो हम पाँच दस रुपये कहाँ देंगे, हमें तीन महीने में भी पे मिलती है और कभी चार महीने भी मिलती है, तो एक महीने की निकाल देते हैं तो हमें अठारह सौ रुपया हमें सिर्फ किराया है। तो हम घर से जल्दबाजी ना हमें फुल्का खाना होगा तो हम इधर क्या खाएंगे, अभी भूखे रहेंगे। वो अब घर से जाना पड़ेगा तो आठ बजे का हम घर पहुँच जाए, तो हम चलो नौकरी जो करनी है तो हम
अच्छा, अ, मैं जानना चाहूँगी रोज़ अप डाउन करते हो या यहीं रहते हो?
नहीं, रोज़ हम अप डाउन करते हैं।
रोज़ अप डाउन करते हो।
जी।
जी, जिस तरह से आपने सुना इनकी जो भी था, ये डेली वेजर्स हैं, इकतीस साल हो गए इनको डिपार्टमेंट में सर्विसेज देते हुए। अट्ठा साठ सौ जो मिलता है उसमें से अट्ठारह सौ रुपया इनका जो है किराया जाता है। तो यही कहने का है, घर पे तीन बच्चे हैं जिनमें से दो की शादी कर चुके हैं, एक बेटी है जो भी दसवीं में पढ़ रही है। आप डेली वेजर्स की रोज़ाना बातें सुनते हैं, फिर भी एडमिनिस्ट्रेशन से रोज़ मांग करते हैं कि हमारे लिए वन टाइम सेटलमेंट की बात की जाए, मिनिमम वेजेस एक्ट लागू किया जाए और जो इनकी पेंडिंग सैलरी है वो इनको रिलीज़ की जाए। तो हम भी यही चाहेंगे और गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि जो डेली वेजेस है काफ़ी लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं, इनकी मांगों की जल्द से जल्द सुनवाई की जाए ताकि ये जो अपना गुजर बसर है बहुत आसानी से कर सके। तो ऐसी और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए State Observer.